हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। सो टॉपिक किससे रिलेटेड है? तो दोस्तों टॉपिक है टाटा ग्रुप के बारे में। अभी टाटा ग्रुप की अगर मैं बात करूँ तो आपको पता ही है कि बहुत सारे शेयर्स हम लोगों को इनके बाज़ार में देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड एज अ बिगनर बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम क्या हो जाता है कि यस, कि टाटा का नाम देखकर वो ब्लाइंडली निवेश कर लेते हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं करना है। निवेश करोगे, देखिए टाटा ग्रुप की कंपनी ऐसा नहीं होगी कि वो बैंकरप्ट हो जाएगी, ज़ीरो नहीं हो जाएगी, बट अगर आप यहाँ पे मतलब उस पर निवेश करोगे तो बहुत बार मैं देख चुका दोस्तों कि कुछ कंपनी ऐसी जो कि इन्वेस्टमेंट के लायक नहीं है, तो वहाँ पे आप बुरी तरीके से ट्रैप हो सकते हो। और बहुत सारे लोग यहाँ पे ट्रैप हो भी चुके हैं। ट्रैप होना मतलब क्या, उनका पैसा ज़रूर रहेगा उस कंपनी में, बट रिटर्न्स ही नहीं बनेंगे। इनफैक्ट अगर देखा गया तो उससे अच्छा रिटर्न एफडी में बन जाते हैं, ठीक है। हाँ, कभी कभार ऐसा सडनली तेज़ी आ जाता है, आपको पता ही है। बट अगर हम लोग वेल्थ क्रिएशन की बात करें कि अगर आप ये सोचते हो कि बहुत बड़ा पैसा अगर छापने से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो टाटा ग्रुप के कुछ कंपनियां अभी भी बाजार में है, उसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। बट कुछ कंपनियां ऐसी है जो लिटरली आपका टाइम वेस्ट कर सकती है। एंड ये जो भी बातें मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ एज अ इन्वेस्टर बोल रहा हूँ, ठीक है। ट्रेडिंग एक अलग बात होती है, आप 10 20 30 परसेंट की बात कर रहे हो वो डिफरेंट पार्ट है। बट अगर आप एम कर रहे हो कि मुझे 200, 400, 500, 1000 परसेंट के रिटर्न्स यहाँ पे चाहिए, ठीक है, उस हिसाब से देखा गया तो इन कंपनीज में जाने से पहले आपने मतलब हज़ार बार सोचना चाहिए। बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा, खरीदना है नहीं खरीदना है वो आपकी मर्जी, ठीक है, क्योंकि मार्केट है, मार्केट में सडनली कभी-कभी तेज़ी आ जाती है, वो एक अलग पार्ट है। बट ये ओवरऑल सेक्टर्स देखेंगे, इन कंपनीज की बात देखेंगे, इतिहास देखेंगे इनका, तो इतना कुछ खास एंड फ्यूचर की भी अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो इतना कुछ ब्राइट नज़र यहाँ पे नहीं आ रहा है। सो कौन-कौन सी कंपनीज है उनकी लिस्ट में आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर रहे थे पहली कंपनी दोस्तों Tata Metaliks. Yes, Tata Metaliks की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, नाम से ही पता चल जाता है कि इनका बिजनेस यहाँ पे क्या रहेगा। स्मॉल कैप टाइप की कंपनी देखने को मिल जाती है। एंड अगर हम इनका ओवरऑल परफॉर्मेंस देखें, मतलब पाँच साल का डेटा देखेंगे तो कितने रिटर्न है, थर्टी सिक्स परसेंट के रिटर्न्स, ठीक है। एंड मैक्सिमम रिटर्न्स भी अगर हम लोग देखेंगे तो लेफ्ट टू राइट ज़रूर आप लोगों को ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगा, बट कुछ वेल्थ क्रिएट नहीं हो रहा है एकदम, मतलब थोड़ा थोड़ा सा स्टॉक यहाँ पे जाता है, बीच में सत्तर अस्सी परसेंट डाउन, यहाँ पे पचास साठ परसेंट डाउन, यहाँ पे सत्तर परसेंट डाउन। सो इस प्रकार की चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो अगर आप एज अ इन्वेस्टर इनमें जाओगे तो बड़ा पैसा बनने के चांसेस बहुत ही परसेंटेज उसके कम है, ठीक है। ट्रेडर वाले यहाँ पे बिंदास, ट्रेडिंग में अगला बहुत बार आप लोगों को बोल चुका हूँ, ट्रेडिंग एक अलग खेल होता है, इन्वेस्टमेंट अलग खेल होता है। इन्वेस्टर के लिए स्टॉक में पैसा लगाकर यस वो लंबी अवधि के लिए होल्ड करता है एंड फिर उसका पैसा बड़ा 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 बनते जाता है। सो इन कंपनीज की अगर हम लोग बात करें तो आप देखोगे कि इनमें वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो इसीलिए ये ट्रेडर लोगों के पसंदीदा स्टॉक होते हैं। इन्वेस्टमेंट के हिसाब से देखा गया तो आप देख सकते हैं एंगल इतना कुछ खास नहीं है, एंड वॉलेटिलिटी भी देखिए कि कितनी मतलब ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो TATA METALIKS की बात करें सो ज़रूर इसमें जाने से पहले विचार कर लेना। एंड सेक्टर भी अगर आप देखोगे तो इतना कुछ खास नहीं, एंड वैसे भी यहाँ पे तो कुछ वो मेगा मर्जर होने वाला है ना टाटा स्टील के अंदर, तो ये भी पॉइंट आप लोगों को पता है यहाँ पे होने चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो टिन प्लेट, यस ये भी जो कंपनी है ये भी हम लोग को सेम सेक्टर से ही देखने को मिल जाती है, टाटा ग्रुप की कंपनी है। पाँच साल में कितना है लगेगा कि हंड्रेड परसेंट के रिटर्न है, बट ये कंसिस्टेंटली नहीं बनते हैं, कभी कभार बन जाएंगे, जैसे कि अभी बन गए तो इसलिए हम लोग बात करेंगे, वरना इनके मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो बीच में ऐसा था कि स्टॉक चल ही नहीं रहा था, पाँच पाँच सात सात आठ आठ साल, हंड्रेड परसेंट छोड़ दीजिए, पचास परसेंट छोड़ दीजिए, जो कैपिटल लगा है वो भी नहीं मिल रहा था। सो कोई कंसिस्टेंसी वाली बात नहीं है। हाँ बीच में ऐसा भागेगा तो ऐसा लगेगा कि अरे हंड्रेड परसेंट कितना फटाक से बन गए करके, बट वो ट्रेडिंग वाली बात हो गई। सो इन्वेस्टमेंट के हिसाब से देखा गया तो टिन प्लेट भी इतनी कुछ खास कंपनी नहीं है, ज़रूर इसके बारे में विचार कर लेना निवेश करने से पहले। प्रमोटर आप देख सकते हो कि टाटा स्टील आप लोगों को इसका प्रमोटर देखने को मिलेगा, बाकी कोई इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर इसमें आपको ज़्यादा नज़र भी नहीं आएंगे एंड बाकी पब्लिक यहाँ पे माल खरीद कर बैठ जाती है। सो डेफिनेटली ये भी जो कंपनी है वो टाटा ग्रुप की कंपनी है, जैसे आपको अभी बताया टाटा स्टील ही इसका ओनर है, बट सिर्फ नाम टाटा देखकर अगर आप जाओगे तो फिर दिक्कतें यहाँ पे हो सकती है। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो टायो रोल्स लिमिटेड। सो ये कंपनी अगर आपने इस चैनल को कभी फॉलो किया होगा तो कभी आपने सुना भी नहीं होगा इस कंपनी के बारे में, ठीक है, क्योंकि ऐसी कंपनीज को मैं ज़्यादा कवर नहीं करता हूँ। ये देखिए कितने रिटर्न है, पाँच साल में एटी थ्री परसेंट कुल मिला के रिटर्न्स अच्छे लगेंगे, बट कोई कंसिस्टेंसी नहीं है, बीच में किस्मत चमक गई तो ठीक है एंड नहीं चमकी तो फिर मतलब फंसी गए, ऐसी चीज़ यहाँ पे हो जाती है। सो पूरा इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे 2007-8 में एकदम 400 तक गया था, उसके बाद नीचे ही है, तो वापस उस लेवल पे कभी ये स्टॉक आया ही नहीं, ठीक है। तो इस प्रकार के स्टंट हम लोगों ने यहाँ पे नहीं करने हैं, ठीक है। ट्रेडिंग के हिसाब से किधर भी जा सकते हो, इन्वेस्टमेंट के हिसाब से बिल्कुल भी नहीं। इस कंपनी की भी बात करेंगे तो आप देख सकते हैं कोई इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर इसमें नहीं होता है। प्रमोटर कौन है? टाटा स्टील ही हम लोग को इनका मैक्सिमम बड़ा प्रमोटर देखने को मिल जाता है एंड बाकी पब्लिक के पास ये स्टॉक्स देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो नेल्को, यस नेल्को खराब नहीं है कंपनी, ठीक है, बट वेल्थ क्रिएशन की बात करें, बड़ा पैसा अगर आपको छापना है तो इतना कुछ एनर्जेटिक परफॉर्मेंस नहीं होता है। बीच बीच में सडनली हो जाएगा, ऐसा भागेगा वो, ऐसा लगेगा अरे ये तो भाग गया करके। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये क्रैश हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, नहीं, ये स्टॉक रहेंगे सालों साल रहेंगे, सौ दो सौ पचास हज़ार साल यहाँ पे रहेंगे। बट रिटर्न्स की अगर हम लोग बात करें तो यस बड़े रिटर्न्स बनने के हिसाब से जो चांसेस रहते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ जो रहती है दोस्तों, वो इन स्टॉक में इतनी नज़र यहाँ पे नहीं आती है। सो ज़रूर नेल्को में भी जाने से पहले आपने विचार करना चाहिए। देन बहुत सारे रिटेलर्स का favourite stock T T M L. So ये स्टॉक सर कब चलेगा, मैं तो ट्रैप हो गया, मैं ऑलरेडी आपको बोल चुका हूँ। इन स्टॉक्स को चलने के लिए लक का सहारा चाहिए एंड लक मतलब क्या, बुल रन। बुल रन अगर आ गया ना दोस्तों तो फिर आप कह सकते हैं ये स्टॉक वापस, अगर आपका लक भी अच्छा रहा उस वक्त तो जो जहाँ पे आप ट्रैप हो चुके इतने टॉप लेवल पे, ठीक है, तो वो शायद से लेवल आपको देखने को मिल जाए। बट ये उम्मीद के ऊपर ही चीज़ें चलती रहती है कि बुल रन कब आएगा, आएगा या नहीं आएगा, कब तक होगा, रेट कट कब आएंगे, ये डिले होता रहता है। एंड अगर वापस आएगा तो ये कब तक आएगा, तो ये देखने वाली चीज़ होती है। सो ना तो इस कंपनी के नंबर अच्छे आपको पता है, ये तो फंडामेंटली वीक है, लॉस में ही चलती है कंपनी। इससे रिलेटेड डेटा भी मैंने आप लोगों को बताया कि कंपनी प्रॉफिट कमाती है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट है कंपनी का, मतलब 100 करोड़ अगर कंपनी प्रॉफिट कमाती है, बट इसका फाइनेंस कॉस्ट मतलब लोन से रिलेटेड रीपेमेंट, इनका इंटरेस्ट ही रहेगा 300 करोड़ का, तो कंपनी जाती है सीधा घाटे में, 200 करोड़ के लॉस में, और ये ऐसा सालों साल यहाँ पे चलते ही जा रहा है। सो सिर्फ नाम में यहाँ पे टीटी मतलब टाटा देखने से बहुत सारे लोग यहाँ पे ब्लाइंड ही चले जाते हैं। लक चल गया तो ठीक है, पैसा कमा लेते हो, कॉन्ग्रेचुलेशन, बट अगर कुछ 19-20 हो गया, जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे इन्वेस्टर के साथ हो गया, फिर अभी वो इतने बुरी तरीके से ट्रैप हो चुकी, कितने लोगों के 5 लाख, कितने के 7 लाख, कितने के 10 लाख यहाँ पे फंसे हुए हैं, और ऐसा पैसा फंसा हुआ है कि मतलब आप अंदाज़ा लगा रहे हो कि क्या ही बोले। हाँ ठीक है, चलो छोटा मोटा पैसा लगा दिया, समझ सकते हैं, ऐसा स्टंट तो मैं भी मार लेता हूँ कि छोटा पैसा लगा दिया करके हज़ार दो हज़ार रुपये, उससे थोड़ी ना ज़िंदगी खत्म होने वाली है। बट जस्ट इमेजिन किसी का 5-10 लाख फंसा हुआ है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इतनी बड़ी पूंजी बिना सोचे समझे लगा देते हैं और अटक जाते हैं। क्यों? क्योंकि सिर्फ नाम टाटा देख ले तो ऐसा नहीं कंपनी की बैलेंस शीट पढ़नी है, पी एन एल पढ़ना है, कंपनी के बिजनेस को समझना है, प्रॉब्लम क्या है वो देखना है, फिर उसके बाद बड़े डिसीजन यहाँ पे लेने होते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो Rallis India, yes Rallis India की बात करें, देखिए कंपनी बुरी नहीं है, कंपनी अच्छी है। पाँच साल की बात करें तो रिटर्न्स ठीक है बारह परसेंट है, इसके हिसाब से नहीं बोल रहा हूँ, बट ओवरऑल वेल्थ क्रिएशन की बात करें सेक्टर जोशीला नहीं है, एकदम बोरिंग बोरिंग टाइप का परफॉर्मेंस, ऐसा ऐसा धीमे धीमे करके चलते रहेगा ऊपर, बट उसका कोई मतलब वैल्यू नहीं है। जैसे मैं बोलता हूँ ना कि अगर आपने यहाँ पे एफडी में पैसा रखा होता, ठीक है, केस स्टडीज़ ये चीज़ें बताती है, तो शायद से एक बार ज़्यादा रिटर्न्स हम लोग को बनते हुए देखने को मिल जाते पिछले साल की अगर हम लोग कुछ बात करें तो। एंड जिस सेगमेंट में ये कंपनी काम करती है वहाँ पे भी देखा गया तो थोड़ा सा थकेला ही परफॉर्मेंस इनका यहाँ पे रहता है। ऐसा नहीं कि मतलब देखा गया तो देखिए टाटा पावर, टाटा मोटर में भी एवरेज रिटर्न्स इतने कुछ खास नहीं, बट हाँ वो एटलीस्ट बहुत ही मतलब बड़े हम लोग को फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस टाइप में काम करते हुए देखने को मिल जाते हैं कि solar power, green energy, clean energy, electric vehicle, then charging stations, वहाँ पे कुछ स्कोप बन रहा है। सो इन कंपनीज की अगर हम लोग बात करें तो स्कोप के चांसेस बहुत ही कम देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, अगर कोई चांसेस बन गए तो आप ज़रूर फिर विचार कर सकते हो। सो ये देखने वाली बात बनती है। देन एक और बहुत सारी लोगों की favourite company Tata steel, yes Tata steel की बात करें पिछले पाँच साल का डेटा देखोगे तो अच्छा लगेगा, हंड्रेड परसेंट के रिटर्न है, but overall maximum chart pattern देखोगे तो कुछ खास यहाँ पे बनता नहीं है। मतलब कैसा होता है कि जो यहाँ पे टॉप पे खरीदते हैं ना वो लिटरली बुरी तरीके से फंस जाते हैं, एंड खरीदने वाले बहुत सारे लोग होते हैं, कभी-कभी कुछ लोग यहाँ पे खरीद लेते हैं नीचे, सो उनका पैसा बन जाता है तो वो खुश हो जाते हैं कि यस इसमें पैसा बना करके, तो वो अच्छी बात है। बट अगर हम लोग कंसिस्टेंसी की बात करें दोस्तों तो कंसिस्टेंसी इस स्टॉक में हम लोग को वो नज़र आती हुई देखने को नहीं मिल जाती है। मतलब अगर आपको छोटा मोटा पैसा कमाना है तो आप ज़रूर कमा सकते हो, ठीक है, कि मतलब बोलते हैं ना कि हज़ार का दस हज़ार हो जाता है, दस हज़ार का लाख, मतलब छोटा मोटा बन जाएगा। बट अगर आप इमेजिन कर रहे हो कि बहुत बड़ा कई गुना पैसा यहाँ पे बन जाएगा, जैसे कि टीसीएस ने लोगों को करोड़ों कमा के दे दिए, या फिर टाटा एलेक्सी ने लोगों को कमा के दिया और भविष्य में भी कमा के दे देगा, ठीक है, उस प्रकार की अगर हम लोग बात करें टारगेट की तो फिर वो यहाँ पे टाटा स्टील में तो पॉसिबल यहाँ पे नहीं है। सो ये आप लोगों को पता यहाँ पे होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे same Tata steel long products, ये भी एक और कंपनी देखने को मिल जाती है। इसका भी परफॉर्मेंस अगर हम लोग देखेंगे maximum chart pattern same volatility रहती है, बहुत ऊपर नीचे ऊपर नीचे यहाँ पे होगा। अगर इनकेस मान लीजिए किसी ने यहाँ पे खरीद लिया, ठीक है, तो उसके रिटर्न्स एकदम कमाल के बन गए। तो इसलिए तो बोल रहा हूँ कि ये ट्रेडिंग वाली बात हो गई। इन्वेस्टमेंट के हिसाब से देखा गया तो आपका पैसा इतना ज़बरदस्त बनेगा और उतना ही ज़बरदस्त गिर जाएगा, फिर ज़बरदस्त बनेगा, फिर उतना ही, मतलब नेट रिटर्न्स आपके हाथ में कुछ भी नहीं। सो ये कुछ ऐसे स्टॉक है जिनमें जाने से पहले आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे विचार करना चाहिए। और भी दो तीन कुछ कंपनियाँ हैं, पेनी टाइप की कंपनियाँ हैं, उनको हम लोग ज़्यादा कवर यहाँ पे नहीं करेंगे। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि कौन से स्टॉक्स में जाने के साथ साथ कौन से स्टॉक्स को अवॉइड भी करना चाहिए, ये भी आपको पता होना चाहिए। एंड एज अ इन्वेस्टर ये पॉइंट्स मैंने आप लोगों के सामने रखे। ज़रूर इस वीडियो को फर्दर, मतलब जो भी पॉइंट्स मैंने आपको बताया उसको फर्दर स्टडी कर लेना। कोई ब्लाइंडली कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है कि अच्छा इनको नहीं जाना है तो नहीं जाना है करके, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर आपको लगता है कि कोई स्टॉक में आपका बड़ा पैसा बन सकता है तो डेफिनेटली आप जाने का भी विचार यहाँ पे कर सकते हो। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर भी कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट भी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।